नवस्कार स्वागत है आप सभी का आईन्यूस इंडिया में मध्या प्रदेश की भोपाल लोकसभा सीट से भारतिय जन्ता पाटी के टिकट पर चुनाव लड़ रही साधवी प्रग्या सिंग ठाकुर ने आज नामांकन किया नामांकन से पहले साधवी प्रग्या ने पुराने भोपाल के भवानी चौक से कलेक्टर ओफिस तक रोड़ शो किया इस दौरान कुछ यूवकों ने काले जन्डे दिखाने की कोशिश की इसके बाद SDM दफ्तर में BJP कारेकरताओं ने एक यूवक की जम कर पिटाई की भोपाल में साधवी प्रग्या ने रोड़ शो किया और उस दौरान उन्हें काले जन्डे दिखाने का प्रयास किया गया इसके बाद साधवी प्रग्या कलेक्टर ओफिस में अपना परचा दाखिल करने पहुँच गई इस दौरान SDM दफ्तर में मौजूद BJP कारेकरताओं ने एक यूवक की जम कर पिटाई की बताया जा रहा है यह यूवक राष्ट्रवादी कॉंग्रिस पाटी का है आरोप है कि इस शक्स ने रोट शो के दौरान साधवी प्रग्या को काले जन्ने दिखाने का प्रयास किया था इसके बाद जब वो SDM दफ्तर में BJP कारेकरताओं को नजर आए तो उन्होंने उसकी जम कर पिटाई की हैरान करने वाली बात ये है कि पुलिस की मौजूदगी में BJP कारेकरताओं ने NCP कारेकरता पर ये हमला किया इससे बहले साधवी प्रग्या ने सोमवार को विशेश मुहूरत के मौके पर भी नामांकन किया था दरसल उन्हें बताया गया था कि ग्रह दशा प्रग्या ठाकुर को जीत दिलाने वाली है इसलिए उन्होंने नामांकन पत्र सोमवार को जमा किया इसके बाद आध साधवी ने पूरे लाल लशकर के साथ अपना परचा दाखी किया इस सीट पर साधवी प्रग्या का मुकावला कॉंग्रस प्रत्याशी दिगविजय सिंग से है तो अब देखने वाली बात यही होगी कि प्रग्या सिंग की इतनी मेहनत के बाद क्या उन्हें ये सीट मिल पाएगी और क्या वो इस चुनाव में दिगविजय सिंग के खिलाफ जीत पाएगी ऐसी ही तमाम खबरे जानने के लिए जुड़े है न्यूस इंडिया से धन्यवाद